कि तो विदार्थियों कैसे आप सभी आसा करूँगा ठीक होंगे स्वागत है आपका आपके अपने स्याम एजुकेशन अलप पर विदार्थयों देखो आसा करूँगा कि वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखे और सबसे पहले आप सेनल पर अगर नहीं हो तो विदार्थि देख सकते हो एक बार आप इस पेपर को पटकर अपनी एक्जाम में अगर आप बेढ़ते हो ना तो मैं पूरा आप से आपको वादा करता हूं विदारतियों की काफी जदा आपको फाइदा मिले काफी नहीं बहुत ज़्यदा अगर आप अच्छे अंकों से पास होना चाहते है अगर आपका जो पेपर होता है तो उनमें से आपके 75 के आसपास नंबर आने की पूरी संभाव न रहेगी विद्र क्योंकि पेपर हुबहु रियल तरीके से हैं इसमें कोई हैर फिर नहीं हो आपके पेपर सपने वाला यह हमारा एक अनुभव है विदार्थियों बहुत ज्यादा अनुभव है क्योंकि हम पिछली बार भी जो पेपर उपलोड कराये थे इसी तरीके से खुब हुआ प्रण सवाल देखने को मिलेगे एक जाम में तो जीन विदार्थि ने पीसे भी त्यारी की थी हमारे जो इस चैनल के माध्याम से इस वीडियो के माध्याम से तो बहुत ज्यादा अच्छे अंकों से पास हुए ते और उन्हें कम समी में और कम त्यारी से एक बात कहना चालता पूरा उत्र यहीं पर याद करवा दोगा इस वीडियो में आपको दुबारा देखनी की जरूती नहीं पड़ेगी तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूत देखे अब परसन एक एक मौस्ट इंपोर्टेंट है और प्रिक्षाखी दस्टी से तो एक सोने में सुआगा है वि परसन पत्र एकदम रियल तरीके से वितारते हो हुब हुब देखनी को मिलेगा आपकी बोड एक्जाम में जो मार्स में प्रस्तावित हैं तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव परसन होगे अब सिद्वा लाए ठीक है उसे हल करना होता है तो हम मैं सब कुस्त बता दू अगला है आपके दूसरा परसन दे रखा है लेखक बदलू को का करता था क्या करता था तो यह का का सब्द है यह बदलू है लेखक वो बदलू को का कहकर पुकारता था अगला है तीसरा उनती सब्द का विलोम सब्द क्या है उनती उनती का होगा अवनती क्या होगा अवनत ये अरक वे वो सुर्य का प्रेवासी है अगला है बदलू लाख पिगलाने का काम करता था कहाँ पर मौंबती से नहीं चुले की आग से भी नहीं दिये से भी नहीं दहकती बटी से क्या है दहकती बटी से क्या करता था बदलू लाख पिगलाने का काम करता था अगला है कि लेखक ने बसको केसा बताया तो पूजा योगी बताया क्या पूजा करने की योगी लेखक ने बसको बताया दिवाने संसार से सम्मध रखते हैं किसका समान बाव का किसका समान बाव का देखो विदारतियों आसा करूं का वीडियो को लाच जग जग देखे मैं बार-बार कहना चाहता हूं क्योंकि फाइदा इसमें आपको ही है विदारतियों अगर आप अच्छे अंकों से पास होना साथ है अगर बोर्ड प्रिक्सा में टोपर बना साथ है तो पर्षन हम बड़ी मेनत से त्यार करते हैं यह पेपर आपके लिए तो आप बैस एक बार आ प्रसश्ति-पत्र आप अगला हिएक दवनीं वर्णॉ के मेल को क्या कात Went आप इसमें संधि को क्या कहलाति है संदि कितने फुक्रारक होती है श्वर संधी विचे Judy वैंजन संधी और विश्र के संधी संगे तो ये आपका हो गया अगला है आपके 15 लगबग मुझे लगता बात वाधा साथ 10 से 15 कवीता में डाकी बताया है किसको पक्सी और बादलोह को बादलोह को बगवां-क के लाखी आपने अगर पड़ा है पाट तो इसमें पक्सी और बादलोह को यह बताया हैं यह बताया आपके पक्सी और बाद लोगों बगवान के डाकी नेक्स्ट होगा आपके पर्षन में दे रखा है कि नीचे दे रखा है कि फलना और फूलना का अर्थ क्या है फलना फूलना तो क्या वहता उन्नती करना फलना का फलना मत वहता उन्नती करना यह विकास करना अगला है कभीर के अनुसार सादू से पूसना साही है क्या पूसना साही है तो ज्यान की बाते पूसनी साही है फालतों की बाते नहीं ज्यान की बाते नहीं उसका पता पूसना साही है न जाती नहीं उसकी आयू शिरफ ज्यान की बाते पूसो अगर आप सीख सक से आप पढ़ यह जलादी जल दी शार गरता जल ब्राव वाला इसतन तो इसका वसल दी ठीक है तो जो यह अब से अब्जेक्टी थे और 1% टाफ जंट उपकार और अपकार कारते हैं यह अब फ़ीदर थेयों पड़ीक है ध्यास कारता है भलाई बुराई ठीक है उपकार का मरता बलाई करना और अपकार का मरता बुराई करना तो इसका ओप्शन ही हो जाएगा तो मौस्ट इपोर्ड कैसा लगा विदार्थियों आपके आप अब ऑब्जिक्टी पर्शन और यह पर्शन आपको बोड़ प्रिक्षा में देखने को मिलेंगे विदा पर लगातार जुड़े रहते हैं उनको बहुत ज्यादा फाइडा होता है अपनी कख्षा में टौप आजाते हैं अच्छे अच्छे अंकों से 80% लेकर पास होते हैं विदार्थियों क्योंकि वह कम समय में एक बहते हैं त्यारी कर सकते हैं अपने इस वीडियो के माधियों इस पेपरों के माध्यम से आप पुरा जिलेबस पढ़ते हो बारा महीने पढ़ते हो लेकिन आप एक बार इस पेपर के साथ सभी परसंद आप աियाद करते हैं तो आपको कितना फाइदा होता है तो वही फाइदा हमां आपको दिलाना चाहते हैं आप झुड़े रों लगादार त्यारी करते रहे हैं निशेदेगी पंक्तियों की पूर्ती रेले कि सही सब्द करा दीजिए शाहर कहा तो सबसे पहला करा कि कि दिल सोटा करना मुहावर्य melhores अर्थ हैं में दिल सोटा करना तो मौन को जाना इसे ऑement इस से ना इससर ना एक यह माउच लेघाराील एक इस यह माउच आजाती कर बड़ा की आपके देरे की आंखों की जोती जाने की तो वर्दा की जो बुढ़ए जो अई सब्सक्राइब तो अगला है आपके यह बगवान के हैं क्या डाकी यह तो अगला है आपके ड्राइवर के शेरे पर उड़ने लगी क्या वाई या तो ड्राइवर होता है जो गबरा जाता है क्या ओ रहता है से तो गर्याय हैं अघवा फॉना की चोच क्हांच में तॉ़ चुंच आएगा यह पर ठीक है किस तरीक से अपकी सब्सक्राइब तरीक अइसे बना करें आपको प्रब्बभ करती हैं अगला लाश्ट होगा आप अगला नावागा पर्षन ओवा का 30 तीस रा ठीक है जुसे नंबर का होता है आपको मैं यह नंबर दे रखं़र नम रापमार कव तो यह परश्ण हो मार्क दे रखें वह इस न बॉसका कि बदले पैसे हैं वस्तू के बदले पैसे देना नहींकला गलते हैं तो यह आपके अभी दबहा है अभी सिद्या के पेर में धुलर Corner ये गलते हैं अक्की आहरी चंकर क Свेंद्ध पकाई मूख फिलम थी फिल्म कहते हैं इसले खुद Wish कहते कोफाननों चीड और और चंकर कमथेता गारे मूख फिलम दी बोलती कौन त we are आलम आरा कौन थी विदर दिया आलम आरा आलम आरा जो आलम आरा थी वो एक बोलती फिलम थी भारत की अगला है कि फटी दोती और जरजर दूपटा सुधाम पैने थे ठीक है यह बिलकुर साइकल आंदुलन था उसमें जो पूरूसो के के था प्रोटसाइट के था नहीं जो साइकला आंदुलन है वो महिलाओ से समद्दी था महिलाओ को प्रोटसान दिया था तो यह आपको बता आपको दोबार अगर उसके तो एक बार में ना या दो जाए तो दोबार आप इस वीडियो को देख सकते हैं है जोता ही निसी दिए गए सबस्तों के दों दोग प्रेवासी लिखिया लब नबका मांविता है कास और ना अनतरिक्स कर्या यह चेला यह जलदी याँए या बादल को क्या बोलते है जा व्योम दिन का होगा क्या दिन का क्या होगा वार होता है और दीवस भी होता है दीवस और वार पवंद का क्या होगा वायू और अवा ठीक है वायू और अवा तो यह दो-दो परियावास यह आपको लिखने मैंने लिखा दिया आप याद कर ल पर्षण आपके श्यार नंबर क्या तो मखन लगाना मखन लगाना दॉलि जो रशे इनी निरास होना तुलसी दास टाओ अब धी भासा में थी और खाना खाया तो यह आपका बहुत सरल आएगा पेपर ज्यादा हाडनियांगा आपके जो बॉर परीख्स आने वाली ना उसमे बहुत इजी आएगा बहुत आसाना है का इंदिका पेपर सारे पेपर उबलब्द करवा दिये हैं अमने और भी उबलब्द करवाएंगे आपको इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना विदार दियों अगला है नीचे दिएगे पाक्यों में समानार्ती सब्त लिखना है समानार्ती ने एक सब्त जैसे जिसपर कोई किसी का निरंकुस न वो उसे निरंकुस बोलते हैं तो क्या होगा अटूट जिसके टुकड़े ने वह उसे अटूट कहते हैं अगला है जिसका कोई आकार नहों तो आकार नहों तो उसे क्या बोलते हैं विदारते हैं जिसका कोई आकार नहों उसे क्या बोलते हैं वो आपको कमेंट बोक्स में बताना यह मैं आपके लिए सोर द अंगीनत जिसकी गीनत जी और उसे अंगीनत बोलते हैं जिसे गीना नाजा सके तो यह पूर्द पसकिने सबसें यह बटाना है कि जिसिका कोई आकार नहों कॉले वेधारती हूँ अब बड़े बड़े परसन आने वाले हैगो बी prost पढ़ने वीडियो बिए सृब्स दलने जाएगा दो से तीन घंटे का तो इसमें मैं इतना बोल नीं पाऊंगा तो मैं आपको सिर्फ पर्षन पर्षन बता रहा हूं कि कुछ कौन कौन से आने वाले यह पर्षन आपको साथ वा देख सकते हैं और यह आठवा ठीक है तो यह दो सबस्देखो इस तरीके से आने यह आएगा तो आप इस जरूर याद कर एक यह आएगा आपके कि नीसे दीए कि मुए और कर बात से बदल जाना ठीक है आपके नीर उपसरग लगार आगे दो सब्सक्ला में का यन रखना पर भाइल को वह जा अगे निर्दोस भातने को या निरंकोस को अध्यु तो आपको लेगाना नीर्दोस या निरंकूस ठीक है yeahadaga we Canada Paglia 10 Umhosa में शारतनी रखना रहत जाहिए एक तो गवाय रहे कि टोपी पर दरजी ने पांस फुदने क्यों जड़े थे तो यह आप दूसरा है आपके 15-16 क्या है कि इस गद्यांस को पढ़ना है और फिर उतर देने ठीक है बदलु का स्वाबा यह गद्यांस पढ़ना है फिर उतर देना है तो आपने जो पहले वार्ष इसको अब दूसरा है आपके निशी दीसी गद्यांस पक्तियें को बावार्थ किजी तो इसका बावार्थ है लिखना है अग्रा है आपके अज किसी एक पर सिर्ष कानी लिखी तो भूकी लोंबडी या सोने के अंड़े देना वाली मुर्गी पर दोनों में से किसी एक पर कानी लिखनी है को आप अपनी पास्बुक से याद कर सकते हैं अब अगला है कि आपके रोगी सीख सके सवांत को लिखी आप इस्तांतर परमान पतर लिखना है अपने अध्याबग जीगो टीसी यह तू क्या लखना है आपको एक ट्रांसपर सर्टिपिके ठेरू एक प्राथना प भारत मिशन अब यहां तो इन किसी चार में से किजी एक पर आपको नीमन दिक और ठीक वीदारतियों तो इसे इग्णोर ना करें लाश्ट तक आशकोणों का देखां और आपने तो इसे जरूरूर्याद करें खुब हुब धेखक पर आपको आपको देखने कुलेगा पार प्रिक्सा में तो विदारते हों फिर मिलेंगे अपने एक नए पेपर के साथ दूसरी पेपर कोई भी सब्जेक्ट के साथ अगर आप अगर चाहते हो कि मुझे वह सब्जेक्ट पेपर अलकार होगी तो मैं आपको वह कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताए मुझे मैं वही अगले वीडियो में तब तक बने रहे हमारे चैनल पर फिर मिलेंगे जन्यवाद जहिन जेपार